कोरोना वायरस के संक्रमण के इलाज के दौरान साइड इफेक्ट के खतरनाक रूप सामने आए हैं। चीन के वुहान में कोरोना मरीजों का इलाज कर रहे डॉक्टरों की चमड़ी काली पड़ गई। वुहान सेंट्रल हॉस्पिटल के डॉक्टरों में भी ऐसे मामले सामने आए हैं। आपको बता दें कि डॉक्टर यी फेंग और डॉक्टर हू विफेंग को 18 जनवरी को कोरोना का संक्रमण हुआ। वे करीब छह हफ्ते तक हॉस्पिटल में रहे और इसी दौरान उनका पूरा शरीर काला पड़ गया। चीनी मीडिया की एक रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टर ये पेशे से हृदय रोग विशेषज्ञ हैं और संक्रमण के बाद उनतालीस दिन तक वेंटिलेटर पर रहे। वह रिकवर हो चुके हैं। डॉक्टर यी ने बताया कि कोरोना से जूझने में वह मानसिक तौर पर काफी प्रभावित हुए हैं। शरीर टूट गया, वह बिना मदद के चल फिर नहीं पा रहे हैं। डॉक्टर ये के मुताबिक जब वह होश में आए तो अपनी हालत को देख कर गए और रिकवरी के लिए काउंसलिंग तक की जरूरत पड़ी। दूसरे साथी डॉक्टर हू विफेंग का संघर्ष और भी तकलीफदायक रहा। हू निन्यानवे दिन तक हॉस्पिटल के बेड पर रहे और 45 दिन वेंटिलेटर पर लाइफ सपोर्ट दिया गया। इनका इलाज करने वाले डॉक्टर ली शुशेंग का कहना है कि वे इन मरीज की मानसिक स्थिति बेहद नाजुक रही है। सात फरवरी से 22 मार्च तक हू संक्रमण के बुरे दौर से गुजरे हैं। धीरे धीरे हालात में सुधार आया और 11 अप्रैल को कुछ बोलने की स्थिति में आ पाए। डॉक्टर ली शुंगेंग के मुताबिक स्किन में बदलाव की वजह इलाज के दौरान दी जाने वाली कोई भी दवा हो सकती है। हालांकि डॉक्टर ली ने यह स्पष्ट नहीं किया कि कौन सी दवाएं उन्हें दी गई थी। डॉक्टर ली का कहना है कि उम्मीद है कि जैसे जैसे साइड इफेक्ट कम होगा उनकी त्वचा का रंग सामान्य हो जाएगा। कोरोना महामारी की शुरुआत में विश्व स्वास्थ्य संगठन और Centers for Disease Control and Prevention ने इसके लक्षणों पर एडवाइजरी जारी की थी, जिसके मुताबिक बुखार, सांस लेने में तकलीफ, खांसी, सीने में तेज दर्द, चेहरा या होंठ नीला पड़ना संक्रमण का लक्षण था। लेकिन पिछले चार महीने में जो मामले सामने आए उनमें कई और लक्षण सामने आए हैं। इसे समझना बेहद जरूरी है। आमतौर पर चिकन पॉक्स में पैरों पर दिखने वाला जामुनी रंग का घाव भी कोरोना संक्रमण का एक लक्षण हो सकता है। यह दावा इटली और स्पेन के विशेषज्ञों ने किया है। इन दोनों देशों में ऐसे लोग भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं जिनके अंगूठे में गहरे घाव थे। ये लक्षण खासतौर पर बच्चों और किशोरों में देखे गए। दुनिया भर में जितनी तेजी से कोरोना वायरस के संक्रमण का दायरा बढ़ रहा है, उतना ही लक्षणों में भी बदलाव आ रहा है। दुनिया भर के देशों में हुई रिसर्च के मुताबिक पिछले चार महीने के अंदर कोरोना के पंद्रह से ज्यादा नए लक्षण देखे गए हैं।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.